नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज मैं बनाने वाली हूँ अपने किचन में पाव भाजी। दोस्तों मेरी ये रेसिपी आप सभी को अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। दोस्तों आ, मैंने पाव भाजी के लिए पहले सब्ज़ी ले ली है। आपके पास जो भी सब्ज़ी है वो आप कट करके ले लेंगे। मैंने कूकर में भाजी बनाऊंगी तो कूकर में मैंने पहले एक चम्मच घी ले लिया है। एक चम्मच घी से कुछ नहीं होता, इसलिए मैं थोड़ा उसमें ऑयल डाल दूँगी। और उसमें कटे हुए प्याज प्याज थोड़ी ज़्यादा मात्रा में, करीबन बड़े प्याज चार आप काट लीजिएगा। और उसमें मैंने लहसुन का पेस्ट डाल दिया है और ये टमाटर, इन सभी को मैं अच्छी तरह से भून लूँगी। प्याज को ज़्यादा नहीं पकाना है। इसमें मैं हल्दी और ये लाल मिर्च का पाउडर, आप लाल मिर्च नहीं खाना पसंद करते हैं तो आप हरी मिर्च भी काट कर डाल सकते हैं। इन सभी को मैं मिक्स कर दूँगी। मीडियम फ्लेम पर इन्हें पकाना है, नहीं तो नीचे कूकर में से पकड़ने लगेगा, पूरा चिपकने लगेगा। और ये मैं एक चम्मच पाव भाजी का मसाला ले ली हूँ। इसे इसे अच्छी तरह से मैं मिक्स कर दूँगी। ये देखिए मेरे मसाला पक गया है। मैं इसमें जो सब्ज़ी जो काटी थी ना वो डाल दूँगी। और ये मैंने पालक भी इसमें कट करके डाल दिया है ताकि बच्चों को सब्ज़ी का सभी विटामिन इसमें मिले। ये देखिए मैंने पालक भी डाल दिया है और इन सभी को मैं मिक्स करके थोड़ी देर के लिए मीडियम फ्लेम पर सब्ज़ी को हल्का सा मैं भून लूँगी मसाले के साथ। और इन सभी को अच्छी तरह से पाव भाजी भाजी तो मतलब लोग बोलते हैं कि ज़्यादातर नहीं खा, पाव नहीं खाना चाहिए, मैदे का होता है, लेकिन इसकी जो भाजी है ये बहुत ही सेहतमंद है। और इसमें देखिए मैंने स्वाद अनुसार नमक भी डाल दिया है। इसे अच्छी तरह से देखिए भून चुका है ये। ये मसाला पूरी इसमें पूरा तरह से इसमें मिल गया है। ज़्यादा इसे पकाना नहीं है। इसके बाद मैं इसे पाँच मिनट के लिए ढककर ऐसे ही छोड़ दूँगी। कूकर का ढक्कन लगा ऊपर से सिर्फ रख दूँगी। और ये देखिए पक गया है पाँच मिनट के लिए। उसके बाद मैं इसमें पानी ऐड कर कर दूँगी। मतलब आपकी सब्ज़ी जितने में पक जाए उतना आप पानी ऐड कर दीजिएगा। करीबन एक ग्लास से, बड़े ग्लास से एक ग्लास या डेढ़ ग्लास। ये देखिए इसमें पानी मैंने डाला था, पानी थोड़ा क्वांटिटी में ज़्यादा है लेकिन पानी पूरी तरह सूख जाएगा। ये मैसर से मैंने इसे मैश कर दिया है। आपके पास मैसर नहीं है तो वो दाल घोटने वाला जो होता है ना घोटनी, उससे भी कर दीजिएगा, बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो। ये देखिए मेरी पूरी सब्ज़ी मिक्स हो गई है, पूरी अच्छी तरह से गल गई है। अब मैं इसमें तड़का लगाने के लिए एक तड़का पैन लूँगी, उसमें मैं एक चम्मच घी लूँगी। मेरे पास बटर नहीं है तो मैंने घी का ही उपयोग किया है। आपके पास अगर बटर है तो बटर का यूज कीजिएगा। मैंने उसमें एक चम्मच लाल मिर्च और एक चम्मच ये पाव भाजी का मसाला और ये मैं इसमें कस्तूरी मेथी डाल दूँगी और बस इसे तुरंत मिलाकर और डाल दूँगी मैं आ, ये भाजी में। और बस ये मेरी भाजी रेडी हो गई है। अब मैं भाजी में ये लास्ट अब मैं धनिया पत्ते का गार्निश कर दूँगी कर दूँगी, खूब धनिया पत्ता डाल दूँगी। अब मैं पाव को सेकूँगी। इसके लिए मैंने तवा चढ़ा दिया है, इसमें मैंने घी डालकर एक चम्मच अब पाव को मैं सेकूँगी। मेरे पास वो पाव भाजी का जो पाव आता है वो वाला नहीं है, ये गोल वाला बन है, मैं इसी से बना रही हूँ। मैंने इसे दोनों तरफ से अच्छी तरह से सेक लिया है और ये देखिए मेरी पाव भाजी अब रेडी है, बहुत ही टेस्टी। और हाँ, सर्व करते समय भाजी पर एक चम्मच बटर ज़रूर डालिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। और ये देखिए दोस्तों, पाव भाजी खाते समय मेरे बेटे का रिएक्शन।